आइए दोस्तों, आज हम आपको एक designer top बनाना बताते हैं। इसकी कटिंग और स्टिचिंग, इसके लिए हमने कपड़ा ले लिया है। ये करीब डेढ़ मीटर से एक दो सेंटीमीटर कम है, तो इतना ही कपड़ा आप लेना और इसकी कटिंग करते हैं पहले। ये देखिए, इसको हमने डबल फोल्ड कर रखा है। ये इसको हम ऐसे करके तिकोन करेंगे। ये देखिए, ये कोना पकड़ लेंगे ऊपर और ये बराबर से इसको इस तरीके से मिला लेंगे। ये जो दोनों बंद वाले हिस्से हैं ये मेरी साइड रहेंगे, इसमें एक साइड ये खुली हुई भी रहेगी और एक बंद रहेगी। ये देखिए, ये इस तरीके से आएगी। इसको हम इस तरीके से बिछा के और हम ये फट्टी की मदद से सबसे पहले क्या करेंगे कि इसका जो है हमने नाप जो रखा है वो एक अंदाज़न हम रख रहे हैं, आप अपने साइज़ के हिसाब से रख लेना। ये करीब हम 20-22 इंच लंबा top बना रहे हैं, तो बाकी आप अपने साइज़ के हिसाब से और लंबाई के हिसाब से देख लेना। मैं 11 इंच तीरा और ये औरेब होता है, तो औरेब के कारण इसकी जो चेस्ट होती है ना, जब हम खींचेंगे तो वो खिंच जाएगी। अगर मैंने 20 रख दी है तो वो 25 भी हो जाएगी। तो चेस्ट आप अपने हिसाब से रख लें। ये औरेब होता है, सिर्फ मैं तीरे का हिसाब किताब लेके चल रहा हूँ। ये 11 इंच तीरा है, तो मैं इसका 11 इंच पे ये निशान लगा के इसको सीधा ऐसे कर लूँगा। ये देखिए, अब ये इसका मुड्ढा जो है वो 6 इंच से मैं कटिंग करूँगा। ये सिर्फ मुड्ढे का ही निशान लगाना होता है क्योंकि औरेब है, ये कटने के बाद में खिंच जाएगा। तो ये ये मुड्ढे का निशान लगा लूँ मैं। ये देखिए, ये मुड्ढे का निशान लगने के बाद में ये चेस्ट का वो हो गया। चेस्ट जो हमारी है 20 इंच तैयार आ रही है, तो ये खींचने के बाद में 25 भी हो जाएगी, 24 भी हो जाएगी, क्योंकि औरेब है। अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, जो हमने ये वाला निशान लगाया है इस निशान से और ये जो कोना है इसको नापेंगे कितना है, ये 21 इंच आ रहा है। तो 21 इंच में हम ये निशान लगा लेंगे और इस साइड में हम करीब इसको 2 से 2.5 इंच एक्स्ट्रा लगाएंगे, जो ये बिल्कुल फ्रंट की साइड जो है बिल्कुल सेंटर में आएगी। तो 21 इंच इधर है, इसको हम 3 इंच एक्स्ट्रा लगा दे रहे हैं, ये 24 इंच। इसी हिसाब से हम इसकी पूरी गुलाई सही तरीके से हाथ कर लेंगे ऐसे करके। ये देखिए, ये आ गई, इसको गाढ़ा कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ पे 3 इंच एक्स्ट्रा है। अगर आप ये 3 इंच ऐसे करके ले लेंगे, यहाँ से ये एक्स्ट्रा है तो इसकी गुलाई इस तरीके से पूरी आ जाएगी। ये देखिए, ये पूरी गुलाई आ जाएगी। ये एक्स्ट्रा ले लिया, ये फ्रंट है जो सामने की साइड में आएगा। अब ये देखिए, ये 11 इंच मैंने तीरा लेना था, तो ये 5.5 इंच ये निशान लगा लिया और 5.5 इंच ये इसको मैं इस तरीके से निशान लगा लूँगा और वो बैक का जिस तरीके से मैं बताता हूँ आपको, ये एक इंच के करीब ऐसे करके top है, क्योंकि बैक का गला छोटा है तो इसको हम ऐसे करके उठा लेंगे। ये देखिए, और ये हमारी फ्रंट की गुलाई हो गई। अब गुलाई हो गई फ्रंट की, तो हम इसको 18 इंच के हिसाब से बनाते हैं। ये 9 दुनिया 18, तो ये आपकी 36 इंच चेस्ट के हिसाब से ये बन जाएगा, क्योंकि लूजिंग इसमें आ जाती है। अब हम क्या करेंगे, ये सेफ फट्टी है, सेफ फट्टी को हम रखेंगे इस तरीके से और ये ऐसे करके निशान लगा लेंगे। अब इसको हम हल्का सा यहाँ से डाउन कर देंगे और ये अब हम ये कटिंग कर लेंगे। और कटिंग करने के बाद में मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए, इसको पहले हम इस तरीके से काटेंगे ये, और हम दोनों बैक के पल्ले काट रहे हैं पहले। ये देखिए, ये इस तरीके से हमने काट लिया और ये एक पैर का इसके अंदर मार्जिन रहेगा, ये काट दिया। और ये देखिए, ये नीचे जो हमने एक्स्ट्रा ले रखा है इसको भी हम इस तरीके से ये कटिंग करेंगे। अब हम दो ढाई इंच पे इसके, क्योंकि ये औरेब है तो ढाई इंच का ये ब्रॉड का निशान लगाएंगे और इसको हम ऐसे कट लगा लेंगे। बैक का गला हमें ज़्यादा नहीं बनाना है, एक इंच के करीब बनाना है, तो हम पहले ये दोनों पल्ले बैक के इस तरीके से काट लेंगे। अब हम इसको ये बैक के पल्ले को निकाल देंगे और ये हमारा फ्रंट का पल्ला है, इसको हम बराबर ऐसे कर लेंगे। ये बराबर कर लिया। जो हमारे फ्रंट की ये कटिंग है, हम इसको भी इस तरीके से कटिंग कर लेंगे। गला आप जितना डीप पहनना चाहते हैं, क्योंकि इनमें टॉपों में जो होता है वो छोटा ही होता है, तो मैं इसका साढ़े चार इंच गला काटूंगा। बस ये साढ़े चार इंच की गुलाई मैं फ्रंट की इस तरीके से कर लेता हूँ। ये देखिए, ये मैंने फ्रंट का गला काट लिया है और ये मैंने बैक का गला काट लिया है। और सिलाई पे जाने से पहले जो हमारे लंबाई होती है, जैसे हमारी ब्लाउज की जो लंबाई आती है, अब इसमें हम अगर तेरह इंच पे लेते हैं तो हम ये साढ़े तेरह इंच पे एक निशान लगा लेंगे। साढ़े तेरह इंच के हिसाब से ये ऐसे गुलाई ये कर लेंगे। ये हमारी ये निशान लग गया।
ये देखिए, इसी तरीके से मैं बैक में भी निशान लगाऊंगा और यहाँ पे मैं कट लगा लूँगा चारों पल्लों में। ये जो निशान लगा दिया है मैंने, इसका मुझे क्या करना है वो मैं बताता हूँ। कंधी जोड़ने के बाद में और साइड जोड़ने के बाद में यहाँ पे हम एक बारीक वाली जो लास्टिक आ रही आती है ना, उसको लगाएंगे। उससे क्या होगा, ये नीचे की फ्रिल अलग रहेगी और ये हमारी ऊपर के जैसे ब्लाउज की जो चोली बनती है पूरी, वो पूरी तैयार हो जाएगी। तो ये चेस्ट से ऊपर का हिस्सा हो जाएगा, ये चेस्ट के नीचे का हिस्सा हो जाएगा। अब हम चलते हैं मशीन पे, इसको स्टिच कैसे करते हैं वो बताते हैं आपको। मशीन पे चलने से पहले सबसे पहले हम इसको इंटरलॉक करेंगे। तो हम पहले इंटरलॉक कर लें। ये इस तरीके से यहाँ से इंटरलॉक करेंगे, ये पूरी गले में भी इस तरीके से इंटरलॉक करेंगे। ये देखिए, ये फ्रंट पल्ला है, इसको मैंने खोल लिया है। और ये हमारी जो है ना, ये शेड वाली है, शेड में है, और ये आर्मोल है, ये कंधी है और ये गला है। तो हम साइड से इस तरीके से स्टार्ट करेंगे। ये ये और ये मुड्डा है, मुड्डे को भी हम इसी तरीके से करेंगे। इसी तरीके से हम जैसे ये करा है मैंने, इस तरीके से मैं ये चारों तरफ ये कर लूँगा और दूसरे वाले भी पल्ले में सेम कर लूँगा। देखिए दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया था इंटरलॉक के लिए, तो ये मैंने इंटरलॉक कर लिया। ये शर्ट हो गई, ये आर्मोल हो गया, ये इसकी कंधी हो गई और ये इसका गला हो गया। तो मैंने ये सारी साइड कर ली है। सिर्फ ये नीचे की साइड जो है ना, इसको मैंने इंटरलॉक नहीं करा, इसको हम सिलाई से ही बारीक फोल्ड करेंगे। तो ये मेरा फ्रंट है और ये बैक है। और ये देखिए, ये जो हमने निशान लगा रखा है लास्टिक के लिए, डार्क है और ये लाइट है, तो हमने इसका ये हमारा सीधा है। और ये देखिए, ये हम आपस में इन दोनों को ऐसे कंधी को ये पकड़ेंगे ये, और यहाँ पे हम पक्की करेंगे और ये सिलाई हम लगा देंगे। अब आप लोग सोचते होंगे कि मैंने इंटरलॉक क्यों करा है, वो इंटरलॉक क्यों करा है, मैं ये कंधी जोड़ने के बाद में आपको बता देता हूँ कि इंटरलॉक मैंने किस लिए करा है। इस तरीके से दोनों ही ये कंधी जोड़ लेंगे। ये देखिए, ये कंधी जुड़ गई, ये हमने काट दिया। अब क्या है कि अगर हम इंटरलॉक नहीं करते तो हमें इसमें पट्टी लगाना पड़ती। अब हम इसमें पट्टी नहीं लगाएंगे, हम इसको देखिए ये इंटरलॉक है, हम इसको इसी तरीके से ही फोल्ड कर देंगे। तो हमारी ये जो पट्टी लगाने की वो थी, वो हमारी मेहनत बच गई है। तो ये देखिए, हम इसी तरीके से इसको फोल्ड करेंगे और इसी तरीके से हम गले को, और ये देखिए ये बारीक फोल्ड करना है हमें। ये इस तरीके से फोल्ड हमारा हो जाएगा ये। और इसको हम ये जो हल्की हल्की सी ये उठ रही है, इसको हम प्रेस से बिठा देंगे। इसी तरीके से मैं ये दोनों मुड्डों में और गले में सिलाई लगा लूँगा।
देखिए ये मैंने फोल्ड कर लिया है, आर्मोल भी फोल्ड कर लिए और गले का भी है, और मैंने हल्की सी प्रेस लगा ली है। ये देखिए थोड़ा सेट हो गया है। अब मैं इसकी साइड जोड़ूंगा। और एक और बता दूं मैं, अगर आप यहाँ पे इंटरलॉक नहीं करना चाहते हैं, कोई कंट्रास्ट करके अगर पट्टी लगाना चाहते हैं तो आप वो पट्टी भी लगा सकते हैं आर्मोल में और गले में। देखिए इसको मैंने ये उल्टा करके, और ये एक पैर का मार्जिन छोड़ा था मैंने, तो इसलिए इस साइड से मैं निशान नहीं लगा रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि एक पैर का ही मार्जिन है। तो ये एक पैर का इस तरीके से मार्जिन लेके और इसको पक्का करके, ये देखिए मैं ये पकड़ लूँगा दोनों बराबर से। और जो आर्म होल में आप पट्टी लगाएंगे, अगर आप चाहें तो वही पट्टी घेरे में भी लगा सकते हैं, ऐसा कोई इशू नहीं है, वो आपकी पसंद है। आप अगर चाहें तो लगा लें। ये देखिए ये मैंने सिलाई लगा ली है। इसी तरीके से मैं इस साइड भी लगाऊंगा। तो इसको मैं इस तरीके से पलट के ऊपर की साइड से ही दोनों सिलाइयाँ लगाएं, क्योंकि आपने ऊपर की साइड जो है ना वो पहले फोल्ड कर रखी है तो छोटा बड़ा नहीं होगा। नीचे अगर निकलेगा तो आप उसको हल्का सा कट कर सकते हैं। ये देखिए वैसे छोटा बड़ा नहीं है, तो ये सिलाई मैं लगा लेता हूँ। ये देखिए ये सिलाई मेरी लग गई। अब मैं आपको बताता हूँ कि लास्टिक लगानी है वो किस तरीके से लगेगी। ये देखिए ये मैंने लास्टिक ले ली है, जो बारीक वाली लास्टिक है, और इसको मैं क्या करूँगा, यहाँ से इसको नापूंगा ऐसे, और ये पकड़ के ये खींचूंगा यहाँ। देखिए ये खींचने पे यहाँ पे आ रही है, तो ऐसे और आगे निकल जा रही है। तो इतनी खींचने के बाद में इसी तरीके से मैं इसकी ये डबल कर लेता हूँ, और डबल करने के बाद में इसको मैं इतनी काट देता हूँ। और काटने के बाद में इन दोनों को इस तरीके से पकड़ के और इसके बीच सेंटर से ये निशान में लगा दूंगा, क्योंकि लास्टिक कहीं तो छोटी बड़ी हो जाएगी तो एक साइड से वो हो जाएगा। अब मैं इधर से जब ये लगाऊंगा तो यहाँ पे ये जॉइंट आ जाएगा, ये इसका निशान इस जॉइंट पे इस तरीके से, और उतनी ही इलास्टिक उसमें चली जाएगी फ्रंट में। ये देखिए इसको मैं इस तरीके से सीधा करके, और जो इसका मार्जिन जो है वो मैं बैक की तरफ कर लूँगा। बैक की तरफ करने के बाद में ये जो इलास्टिक घूम रही है, घूमने वाली इलास्टिक जो ज़्यादा होती है उसको नीचे की साइड रखेंगे। ये देखिए इस तरीके से रख के, और इसको पहले हल्की से सिलाई को पक्की कर लेंगे। अब ये देखिए पक्की हो गई, तो अब आप अपनी इलास्टिक कहीं नहीं जाएगी। अब इसको हम इस तरीके से खींचेंगे। खींचने के बाद में जो हमने निशान लगाया है उस निशान पे पीछे हाथ रख के और इसको इस तरीके से हम सिलाई लगाएंगे। और देखिए सिलाई लगाने के बाद में अभी थोड़ी और सिलाई लगा लूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ, दिखाऊंगा कि किस तरीके से देखिए इसकी फिनिशिंग आई है। ये देखिए इस तरीके से मैं ये सिलाई लगा लूँगा। ये देखिए, अब इधर दिखाइए, देखो ये इस तरीके से इसकी सिलाई आई है। इसी तरीके से मैं पूरी सिलाई लगाने के बाद में फिर मैं आपको दिखाता हूँ इसकी फिनिशिंग। ये देखिए, ये मैंने लास्टिक लगा ली है और ये मैंने इधर ऊपर से धागा काट लिया है, ये नीचे का धागा है, इसको मैं ये कट कर लेता हूँ और ये एक धागा और है, इसको भी मैं कट कर लेता हूँ। अब ये देखिए, ये कुछ इस तरीके से ये आपकी आएगी। अभी मैं इसका घेरा फोल्ड करूँगा और एक चीज़ आपको और बता दूँ, अगर आप स्लिप लेस नहीं पहनना चाहते हैं कट स्लिप, तो आप इसमें बाजू भी लगा सकते हैं, कोई ऐसा इशू नहीं है आपकी बाजू नहीं लगा सकते। बाजू जो लगाएंगे तो आपको तीरा ज़्यादा काटना पड़ेगा, क्योंकि इसका बैक का गला जो है वो हम छोटा रखते हैं, क्योंकि छोटा रखने का कारण ये है कि आप इसमें चुन्नी नहीं लेते हैं, तो इसलिए आप इसको जीन्स पे पहन सकते हैं बिना चुन्नी के, गला एकदम छोटा रहेगा। और इसका अगर आप बाजू लगाएंगे तो थोड़ा तीरा ज़्यादा करके और बाजू लगा दें। अब मैं इसका घेरा फोल्ड करके और फाइनल लुक आपको दिखाता हूँ। ये देखिए घेरा किस तरीके से फोल्ड करेंगे ये मैं आपको बता देता हूँ। और ये देखिए, इसको हम पहले ऐसे बारीक पकड़ेंगे और ये सिलाई लगाएंगे। सिलाई थोड़ी सी छोटी रहने दें, क्योंकि छोटी सिलाई रहेगी तो ये कपड़े से उतरती नहीं है, बड़ी सिलाई जल्दी भाग जाती है तो वो उतर जाती है। देखिए इस तरीके से आप ये एक उंगली जो होती है ये वाली, इससे ही फोल्ड करेंगे, ये अंगूठे के मदद से इसको ऐसे खींच के रखेंगे, तो इस तरीके से इसको ये, ये पूरी सिलाई लगा लेंगे। और उसके बाद में इसको जितना भी आपको चौड़ा फोल्ड करना है, मैं इसका बारीक करूँगा, ये फोल्ड करके आपको फाइनल लुक दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये मैंने घेरा फोल्ड कर लिया है और बारीक ही करा है। और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, ये जो top बनाया है मैंने जीन्स के ऊपर पहनने के लिए, ये 10-12 साल के बच्चे के लिए आ जाएगा। और अगर आप बड़ा जब साइज़ बनाएंगे तो मैंने इसका गले का जो साइज़ लिया था साढ़े चार इंच और डेढ़ इंच, तो आप उसको साढ़े चार और डेढ़ नहीं लेंगे, आप ढाई इंच बैक लेंगे और साढ़े पाँच इंच फ्रंट लेंगे। उससे क्या होगा कि आपका बड़ा सर भी आराम से आ जाएगा। अब मैं इसकी, ये देखिए आप, ये बन के बिल्कुल तैयार है। ये देखिए इस तरीके से आएगा जब आप पहनेंगे जीन्स के ऊपर, और बिना चुन्नी के आप आराम से, छोटा गला है इसलिए ले सकते हैं इसको।
तो ये देखिए दोस्तों फाइनल लुक इसकी। अभी आपको चाचा ने पूरा अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर दिया। अब मैं बता रहा हूँ इसके बारे में कि ये है जींस top और ये डल रहा है हमारे Amina Boutique चैनल पे। लेकिन दोस्तों इसी तरीके की ड्रेस जो कि हमारे जींस के ऊपर top पहनने की हो गई है लड़कियों की, और लहंगा और अनारकली, ना जाने कितनी हर तरीके की ड्रेस, इंडो वेस्टर्न, हर तरीके की ड्रेस आपको मिलेगी ओनली Zara boutique चैनल पे। तो अगर आपने अगर उस चैनल को अभी तक Subscribe नहीं करा तो Zara boutique चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो आप इस तरीके की ड्रेस सीखने के लिए बहुत ही देखिए कितना प्यारा लग रहा है। इस तरह की ड्रेस सीखने के लिए आप Zara boutique चैनल को फॉलो करो, उस पर आप जैसे भी ड्रेस बोलोगे कमेंट में, आपके कमेंट पढ़ के उस पर बहुत ही जल्द वीडियो बनाई जाएगी। Thank you for watching.